हेलो दोस्तों, lucent rajasthan gk के डेली टॉप 50 क्वेश्चन में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का तीसवा पार्ट है दोस्तों, इससे पहले भी उनतीस पार्ट बनाए जा चुके हैं, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं दोस्तों। तो आपको डेली यहाँ पे मिलने वाले हैं पचास क्वेश्चन और इन सब क्वेश्चन को आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना, क्योंकि आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाला है ये दोस्तों ये वीडियो। और अभी तक आपने study read out चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा लीजिए दोस्तों, ताकि आप डेली फिफ्टी क्वेश्चन की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें। और एक कमेंट के माध्यम से आपको लास्ट में बताना है दोस्तों आप पचास में से कितने क्वेश्चन सही कर पाते हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो।
क्वेश्चन है, राजस्थान के कौन से जिले अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान के चार जिले स्थित है अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर, जिनके नाम है गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर। ये राजस्थान के चारों जिले हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाते हैं पाकिस्तान के साथ में। नेक्स्ट है, राज्य में डेक्कन ट्रैप के शैल समूह विद्यमान है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, Jhalawar Kota में विद्यमान है डेक्कन ट्रैप के शैल समूह। नेक्स्ट है, निम्न में से अरावली का कौन सा शिखर सर्वोच्च है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जरगा पर्वत शिखर दिए गए सभी पर्वत शिखरों में से सर्वोच्च है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सेवर भरतपुर में स्थित है राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र। नेक्स्ट है, राजस्थान में चेती गुलाब की खेती का प्रमुख क्षेत्र है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पुष्कर है चेती गुलाब की खेती का प्रमुख क्षेत्र। नेक्स्ट है, किस औद्योगिक क्षेत्र को जापानी जोन के नाम से जाना जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नीमराना औद्योगिक क्षेत्र को जाना जाता है जापानी जोन के नाम से। नेक्स्ट है, खतौली किस जिले में है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बूंदी जिले में स्थित है खतौली। नेक्स्ट है, इंद्रधनुष क्रांति का संबंध। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कृषि एवं संबंधित क्षेत्रों से संबंधित है इंद्रधनुष क्रांति। नेक्स्ट है, आदिवासियों में लोकाई का अर्थ है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मृत्यु बोध से संबंधित है लोकाई आदिवासियों में। नेक्स्ट है, राजस्थान में ऊंट के बीमार होने पर किस देवता की पूजा की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पापूजी लोक देवता की पूजा की जाती है ऊंट के बीमार होने पर। नेक्स्ट है, फलकूबाई संबंधित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चरी नृत्य से संबंधित है फलकूबाई। नेक्स्ट है, धातु से बनी हुई वस्तु पर सोने के पतले तारों की जड़ाई को कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसे मीनकारी कला कहा जाता है, जिसमें धातु की वस्तु पर पतले सोने के तारों से जड़ाई की जाती है। नेक्स्ट है, स्वयं सिद्धा योजना कब लागू की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सन 2001 ईस्वी से लागू की गई थी स्वयं सिद्धा योजना। नेक्स्ट है, कौन सा शहर राजस्थान का मैनचेस्टर कहा जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भीलवाड़ा शहर कहा जा सकता है राजस्थान का मैनचेस्टर। नेक्स्ट है, महाराणा कुंभा द्वारा कितने स्तंभ स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित कीर्ति स्तंभ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीम सागर सिंचाई परियोजना किस जिले में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, झालावाड़ जिले में स्थित है भीम सागर सिंचाई परियोजना। नेक्स्ट है, खस का उत्पादन मुख्य रूप से किस जिले में किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, टोंक जिले में किया जाता है खस का मुख्य रूप से उत्पादन। नेक्स्ट है, पशुपालन विभाग राजस्थान सरकार की नस्ल सुधार कार्यक्रम के अंतर्गत ली गई झकराना, सिरोही, मारवाड़ी नस्लें संबंधित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ये सभी बकरी से संबंधित नस्लें हैं। नेक्स्ट है, करौली जिला किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, लाल पत्थर के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है करौली जिला। नेक्स्ट है, राजस्थान के जिलों की जनसंख्या आकार कुल जनसंख्या की दृष्टि से सही अवरोही क्रम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सबसे ज़्यादा जोधपुर में है, उसके बाद में अलवर में, उसके बाद में नागौर में और सबसे कम अलवर में। तो ये जनसंख्या का क्रम है। नेक्स्ट है, सत्तानवे संविधान संशोधन संबंधित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सहकारिता से संबंधित है। नेक्स्ट है, रूपाधाय का संबंध जोधपुर के किस महाराजा से है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Jaswant Singh से संबंधित है रूपाधाय। नेक्स्ट है, अजमेर में राजपुताना एजेंसी की स्थापना कब की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1832 ईस्वी में की गई थी अजमेर में राजपुताना एजेंसी की स्थापना। नेक्स्ट है, चारों तरफ बहुत बड़ी खाई से घिरा दुर्ग कहा कहलाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इस दुर्ग को पारिक दुर्ग कहते हैं, जो चारों तरफ से बड़ी बड़ी खाइयों से घिरा होता है। नेक्स्ट है, मुगल शैली में राय सिंह द्वारा निर्मित दुर्ग है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जूनागढ़ का दुर्ग है, जो कि मुगल शैली में राय सिंह द्वारा निर्मित दुर्ग है। नेक्स्ट है, नगला पीठ किस संप्रदाय से है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए लालदासी संप्रदाय से संबंधित पीठ है नगला पीठ। नेक्स्ट है, स्थान जहां गोगा जी का वह है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ददरेवा में हुआ था संत लोक देवता गोगा जी का जन्म। नेक्स्ट है, सुबटिया लोकगीत का संबंध किससे है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी भील स्त्री स्त्री से संबंधित है सुबटिया लोकगीत। नेक्स्ट है, बजेड़ा किसको कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी पान के खेत को कहा जाता है बजेड़ा के नाम से। नेक्स्ट है, राजस्थान नहर का परिवर्तित नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Indira Gandhi नहर है राजस्थान नहर का परिवर्तित नाम। नेक्स्ट है, राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल में पाई जाने वाली फसल है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बाजरा फसल पाई जाती है राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर। नेक्स्ट है, राजस्थान में कौन से कृषि जलवायु खंड में सोयाबीन की खेती महत्वपूर्ण स्थान रखती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदानी खंड में रखती है सोयाबीन की खेती महत्वपूर्ण स्थान। नेक्स्ट है, राजस्थान में कौन सी मुख्य वन उपज नहीं पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बांस की मुख्य रूप से वन उपज नहीं पाई जाती है राजस्थान में। नेक्स्ट है, राज, राजस्थान अगुचा किस जिले में स्थित है जहां से खनिज प्राप्त होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भीलवाड़ा जिले में स्थित है अगुचा माइंस। नेक्स्ट है, बजाज उद्योग समूह के संस्थापक जमनालाल बजाज मूलतः राजस्थान के किस जिले से थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सीकर जिले के निवासी थे जमनालाल बजाज। नेक्स्ट है, ताम्र युग की सभ्यता से संबंधित पुरानी ताम्रवती के अवशेष किस नगर से मिले हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उदयपुर नगर से मिले हैं पुरानी ताम्रवती नगरी के अवशेष। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय धौलपुर का शासक था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भगवंत सिंह था धौलपुर का शासक अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय। नेक्स्ट है, तीमनगढ़ का किला इस, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए करौली में स्थित है तीमनगढ़ का किला। ने बूंदी के रंग महल का निर्माण करवाया। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए छत्रसाल ने करवाया था बूंदी के रंग महल का निर्माण। नेक्स्ट है, है बारात के स्वागत की रस्म को क्या कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसे हम सामेला कहते हैं बारात के स्वागत की रस्म को। नेक्स्ट है, गुलाबो किस क्षेत्र में प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए नृत्य के क्षेत्र में प्रसिद्ध है गुलाबो। नेक्स्ट है, आईने अकबरी के रचयिता कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Abul Fazal थे आईने अकबरी के रचयिता। नेक्स्ट है, तकावी का अर्थ है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कृषि कार्य के लिए कृषकों को राज्य द्वारा अग्रिम धनराशि देना होता है तकावी का अर्थ। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने अन्नपूर्णा योजना कब प्रारंभ की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए अप्रैल 2006 में शुरू की थी केंद्र सरकार के द्वारा अन्नपूर्णा योजना। नेक्स्ट है, दिलवाड़ा स्थित आदिनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो इसका करेक्ट आंसर है option number D Vimal Shah ने करवाया था दिलवाड़ा में स्थित आदिनाथ मंदिर का निर्माण।
किसानों से वसूल की जाने वाली विभिन्न लाग बागों का उल्लेख किसमें प्राप्त होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब चिकली तामपत्र चौदह सौ ईस्वी में प्राप्त होता है किसानों से वसूली जाने वाली विभिन्न लाग बागों का उल्लेख। नेक्स्ट है डॉक्टर एल पी टेसीटोरी संबंधित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है चारण साहित्य से संबंधित है doctor L P Tessitori. Next है डिंगला बिंडरिया क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है मेवाड़ के प्रचलित तांबे के सिक्के के नाम है डींगला और बिंडरिया। नेक्स्ट है मालवगण सिक्के मिले हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए नलियासर से मिले हैं मालवगण सिक्के। नेक्स्ट है मुंडियार री ख्यात का विषय है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द मारवाड़ के राठौड़ों से संबंधित है मुंडियार री ख्यात।